सब तरीकों को अपनाने के बाद भी कीट प्रकोप दिखाई दे तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी फसल को बचाने के लिए अंतिम हथियार के रूप में रासाइनिक दवाओं का इस्तेमाल करें लेकिन कीट नाशकों का चैन करने से पूर्व ये देखना जरूरी है कि किस प्रकार के कीटों का प्रकोप हमारी फसल पर है फल और सबजियों पर कीट नाशकों का छिड़काव करते समय अत्यधिक सावधानी रखनी चाहिए जब भी फल और सब्जियों पर रासायनिक दवा छिड़कने की आवश्यक्ता हो तो पहले उनकी तुड़ाई कर लें उसके बाद ही दवा छिड़कना अच्छा रहता है दवा का छिड़काव सुबह या शाम के समय करें जिससे मित्र कीट जैसे बदुमक्खी, लेडी बर्ड बीटल जो दिन के समय फसल पर रहते हैं वे नश्ट नहीं होने पाएं दवा छिड़कने के बाद फसल में जहर कम होने की प्रतीक्षा करें अलग-अलग दवा और फसल के अनुसार प्रतीक्षा अवधी भी अलग-अलग समय तक होती है भिंडी की फसल में मेलोथियोन 50 EC का इस्तेमाल करने पर एक दिन क्यूनौल फॉस 25 EC का इस्तेमाल करने पर 6 दिन की प्रतीक्षा अवधी रखें बैंगन में डाई मिथोयट 30 EC इस्तेमाल करने पर 7 दिन की प्रतीक्षा करें टमाटर की फसल पर डाई मिथोयट 30 EC इस्तेमाल करने पर 7 दिन और मेलोथियोन 50 EC का प्रयोग करने पर 3 दिन के बाद तुड़ाई करें मिर्ज की फसल पर मेलोथियोन 50 EC का इस्तेमाल करने पर 2 दिन और मिथाईल डिमेटोन 25 EC काम में लेने पर 16 दिन की प्रतीक्षा अवधी के बाद ही उपयोग किया जाना उचित है ताकि उनमें जहरीले आइश न रहे